हेलो एवरीवन, कैसे हैं सारे बच्चे? आई होप बेटा सभी बच्चे बहुत अच्छे हैं। And welcome back to my class. आज मैं ले रही हूँ बोर्ड्स का second session. I know I know यार, तुम लोग का माइक्रोब्स वाला चैप्टर चल रहा था और आप लोग सोच रहे हो अरे मैम यार बोर्ड्स का सेशन कहाँ से आ गया। बेटा माइक्रोब का चैप्टर करेंगे करेंगे, कल से फिर से स्टार्ट हो जाएगा। इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स वाला करना है, ठीक है। बट ये बीच में क्यों ले आए? क्योंकि बेटा सीबीएसई ने सैम्पल पेपर निकाला है, मार्किंग स्कीम दी है, एक सैम्पल पेपर दिया है। And you know sample paper में आए वाले क्वेश्चंस को ध्यान से पढ़ना होता है, चाहे कोई पढ़ो या नहीं, बेटा इसका एक एक पॉइंट अच्छे से दिमाग में होना चाहिए। मिलते जुलते क्वेश्चंस आते हैं और कुछ कुछ तो सीधा उठा लेते हैं बेटा वहाँ से। दूसरी चीज़, वहाँ पे आंसर स्कीम भी आई है, तो मैं आपको इस क्लास में यही बता रही हूँ कि बेटा किस क्वेश्चन को कितनी अच्छे से आपको अटेम्प्ट करना है कि आपको मार्क्स नहीं मिल, अ, नहीं कटे, नहीं कटे। दूसरी चीज़ बेटा, एक चीज़ मैं तुमको बता देती हूँ, बायो के cbse board एग्जाम में नंबर इजीली नहीं आती हैं। How beautifully you will write the answer, it depends on that, ठीक है। You know, समझ आता है ना बेटा तुम सबको। ऐसा नहीं है कि हमको बायो आती तो हम तोड़ देंगे एकदम एग्जाम। बेटा अगर आपने अच्छे से नहीं लिखे हैं अपने पॉइंट्स, आपने कुछ टर्म्स नहीं लिखी हैं, तो बेटा मार्क्स काट लेता है एग्जामिनर, तो उस चीज़ का ध्यान रखेंगे, इसीलिए ये क्लास हम लेके आए हैं। नाउ बेटा मैंने आपको क्या बताया था कि लास्ट क्लास में हमने एमसीक्यूज वन, वन मार्क वाले क्वेश्चन सब डिस्कस किए थे कि उसको किस तरीके से करना है, उसके, उसको मैंने आपको बता दिया था, सो that बाकी के फोर ऑप्शंस भी आपको पता हो, थ्री ऑप्शंस भी पता हो कि कहाँ से है, क्या है, क्या नहीं है। कॉन्सेप्ट मैंने तुम लोग को समझा दिया था। आज बेटा जो two marks, three marks, five marks question हैं उनको देखेंगे, देखेंगे कि कितने डायरेक्ट क्वेश्चंस आए हैं, किस तरीके से लिखना है, कौन कौन से टर्म्स मिस नहीं कर रहे। ऑल राइट, अभी बेटा क्या करेंगे, कुछ मैं आपके लिए क्विज लेके आई हूँ। लाइक you know बेटा हम लोग डेली क्विजेस करते हैं live classes में, तो यहाँ पे भी हम क्विज करेंगे, बट यहाँ पे उन टॉपिक में से छोटे-छोटे एमसीक्यू, चार एमसीक्यू बेटा आपकी स्क्रीन पे आएँगे, आपको ये याद दिलाने के लिए कि ये भी इंपॉर्टेंट है, सिर्फ सैम्पल पेपर वाली नहीं पढ़नी, और भी पढ़नी है। एमसीक्यूज बेटा आर वेरी इंपॉर्टेंट। आपके sexual reproduction, flowering plant, health and diseases जो भी चैप्टर हैं, इन कुछ चैप्टर में से मैंने तुमको लेके आई हूँ जिसके बेटा इंपॉर्टेंट होते हैं, तो you have to carefully see the question and answer. Alright, चलो बेटा पहला क्वेश्चन तुम लोग की स्क्रीन पे है, ये देखो जरा क्वेश्चन क्या बोल रहा है बेटा। T R N A has the function of what? अभी जस्ट पिछली क्लास में बेटा ये डिस्कस हुआ था, जस्ट दस बजे वाली क्लास में डिस्कस हुआ था। तो अगर तुम लोगों ने अटेंड की होती तो यार तुम लोग यहाँ पे ये क्वेश्चन गलत नहीं करते। या जिसने मेरी क्लास अगर वैसे भी देखी है मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस, तो बेटा गलत नहीं होगा ये क्वेश्चन।
हर वो चीज जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, I point out every time बेटा, तो उस चीज को लिखा करें। जब भी मेरे साथ पढ़ रहे हैं तो बेटा प्लीज हर चीज को नोट डाउन करें। A method of sterilization is what? Reproductive health chapter में से बेटा स्टेरिलाइजेशन, ध्यान से सुनो, यहाँ पे बहुत सारे कॉन्ट्रासेप्शन मेथड्स दे रखे हैं, इनमें से स्टेरिलाइजेशन कौन करवाएगा बेटा? सोचो सोचो। चलो next, in India important MCQ बनता है बेटा, we find mangoes with different flavours. In fact इस क्वेश्चन में से कई बार, कई बार बेटा दो नंबर का क्वेश्चन आया है। इस चीज से आपकी डाइवर्सिटी के टाइप्स, स्पीशी डाइवर्सिटी, आपके जेनेटिक डाइवर्सिटी, ये बेटा बहुत बार आता है। तो मैंगोज डिफरेंट डिफरेंट कलर के होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट फ्लेवर के होते हैं, होते हैं ना अल्फांजो आम, अरे लोना, दशहरी, कितने सारे आ-, आम होते हैं, मुझे अभी याद ही नहीं आ रहे, बट शुगर कंटेंट अलग अलग होता है, तो बेटा किस बेसिस पे होता है। Next, how many meiotic divisions are required? ऐसा क्वेश्चन बेटा आपके ऐसे कैलकुलेशन वाले क्वेश्चन टू मार्क्स पे आते हैं। हमने ये कल भी एक क्वेश्चन किया था जिसमें बेटा गुआवा सीड्स बनाए थे, आपका वो क्वेश्चन पहले भी आया हुआ है सीड्स बनाने में, तो ध्यान रखेंगे क्वेश्चन में कब पॉलन सैक पूछा है, कब एम्ब्रियो सैक पूछा है, कब जाइगोट की बात कर रहा है, कब सीड की बात कर रहा है। तो it is very important. Ploidy व्लॉइडी बेटा इस चैप्टर में हर चीज़ की प्लॉइडी पता होनी चाहिए, हर चीज़ कैसे बनेगी आपको अच्छे से पता होनी चाहिए। द फर्स्ट क्वेश्चन बेटा कह रहा था टी आर एन ए का क्या फंक्शन है, तो इसका आंसर जरा देखूं। यस बेटा, टी आर एन ए एक अडेप्टर मॉलिक्यूल भी बोलते हैं इसको, ये अटैच करता है अमीनो एसिड्स को। याद करो टी आर एन ए चार्ज होकर के अमीनो एसिड को लेके आता है और राइबोसोम के पास आ जाता है और बेटा पॉलीपेप्टाइड बनाने में मदद करता है ट्रांसलेशन प्रोसेस में। Next question, a method of sterilization क्या होता है बेटा? स्टेरिलाइजेशन का मतलब है कंप्लीटली स्टेराइल कर रहे हो, something which is in irreversible, irreversible है, अब ये चीज दोबारा ठीक नहीं हो सकती। तो बेटा vasectomy is there in case of male, जहां पे वास डिफरेंस को कट करके टाई कर दिया जाता है। अभी इसको परमानेंट दोबारा जोड़ दोगे क्या बेटा? अगर हम अपनी उंगली कट कर लेंगे तो एज इट इज दोबारा जोड़ सकते हैं क्या? नहीं। तो बेटा यही चीज है, वासेक्टोमी में बिल्कुल स्टरलाइज हो जाते हैं। तो उसके बाद अभी अगर टेस्टिस में स्पर्म बन भी रहे हैं फिर भी नहीं पहुंचेगा सीमन में। ऑल राइट, नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, ये क्वेश्चन बहुत सिंपल था, बट लेट मी सी कितने बच्चों ने सही आंसर दिया है। यू नो वाई? क्योंकि मैंने अभी नहीं कराया है, अभी हम इकोलॉजी में नहीं पहुँचे हैं, पहुँच जाएँगे, पहुँच जाएँगे, है अभी एग्जाम को टाइम। तो बेटा मैंगोज बहुत डिफरेंट डिफरेंट टाइप के होते हैं, ये उसकी जेनेटिक स्पीशीज डाइवर्सिटी को दर्शाता है। But this class is for boards. I am hoping आपको कुछ कुछ चैप्टर्स के आइडिया हो, नहीं भी हो तो अभी आपका बेटा मकसद ये है कि जो आपने, अ, कोई क्वेश्चन नहीं पढ़ा है तो उसको बस दिमाग में समझ लेंगे कि मेरे को इसको बाद में कैसे अटेम्प्ट करना है, ठीक है। चलो बेटा, नाउ हंड्रेड पॉलन्स बनाने हैं। मुझको पता है एक मियोसिस होने के बाद, और ये मियोसिस किस में होती है, पॉलन मदर सेल में एक मियोसिस होने के बाद बेटा टेट्राड बनता है, और टेट्राड उसके बाद डेवलप हो जाते हैं माइक्रोस्पोर्स, और बेटा फाइनली आपको चार पॉलन ग्रेन्स मिलते हैं। अभी यहाँ पे हंड्रेड पॉलन ग्रेन्स बोल रहा है, तो बेटा हंड्रेड पॉलन ग्रेन बने तो कितनी मियोसिस हुई, कितनी मियोसिस हुई, तो बेटा यूनिटरी मेथड लगा देंगे, हंड्रेड डिवाइडेड बाय फोर, पच्चीस। The answer is C. चलो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अरे मतलब नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं। नाउ लास्ट क्लास में मैंने सेक्शन ए खत्म करा दिया था, अभी हम जल्दी जल्दी करेंगे बेटा। हमें मेन फोकस ये नहीं है इसको सब कुछ डिटेल में पढ़ना है, बहुत सी चीजें पहले भी पढ़ ली हैं, बहुत बेटा आगे पढ़ने वाले हैं। यहाँ पे बस सिंपली देखना है ये क्वेश्चन आया हुआ है और इसको अटेम्प्ट कैसे करना है। चलो बेटा शुरू हो जाओ जल्दी जल्दी। State the composition and principle of oral pills as a contraceptive measure. बेटा ओरल पिल को कॉन्ट्रासेप्टिव मेजर के लिए यूज करते हैं, तो उसकी कंपोजिशन क्या होती है और इसकी प्रिंसिपल क्या होती है। And this question has come up many times, बहुत बार बेटा ओरल पिल्स पे क्वेश्चन आता है। अगर तुम्हारा क्वेश्चन आता है या तो ट्यूबेक्टोमी वासेक्टोमी दे देता है इमेज और आइडेंटिफाई करो, या फिर बेटा आईयूडीज पे क्वेश्चन आता है, या फिर बेटा ओरल पिल्स पे क्वेश्चन आता है कि इसकी कंपोजिशन इसका प्रिंसिपल क्या है। तो ये बेटा क्या होती है बेसिकली, इसके अंदर हमारा प्रोजेस्टेरॉन और ईस्ट्रोजन हार्मोन का मिक्सचर होता है, या कभी-कभी सिर्फ ये होता है ईस्ट्रोजन नहीं होता, या कभी-कभी सिर्फ ईस्ट्रोजन होता है प्रोजेस्टेरॉन नहीं होता, या फिर मिक्सचर होता है। तो बेटा ये कंपोजिशन है, इधर दे आर टुगेदर और अलोन। ऑलराइट, नाउ ये दोनों आपको पता है किस चीज के लिए होते हैं। ये बेटा होते हैं हमारे पूरा प्लासेंटा को बना रहा होता है, मतलब जब आपका, अ, यूटरस फर्टिलाइजेशन हो गई तो बेटा यूटरस की मैच्योरिंग वगैरह सब में आगे मदद करता है। नाउ द पॉइंट इज, जब तक बेटा इसका लेवल बॉडी में ज्यादा रहता है तब तक ओव्यूलेशन नहीं होती, एफएसएच और एलएच नहीं बढ़ता है। इसीलिए पिल्स के दौरान बेटा इसको दिया जाता है ताकि एग नहीं बना हो। और बेटा ये क्या करता है, एक एनवायरमेंट क्रिएट नहीं करता बढ़िया, ये बेटा इसको प्रॉपर एनवायरमेंट नहीं देना है, तो इसका ये लिखेंगे। दूसरी चीज बेटा ये प्रॉपर एनवायरमेंट प्रोवाइड नहीं करता। अगर मैं आपको बोलूं कॉर्पस ल्यूटियम को भी बेटा डिग्रेड कर देगा। ओ कॉर्पस ल्यूटियम तो प्रोजेस्टेरोन तो हम दे ही रहे हैं ना, ठीक है ठीक है ठीक है। तो बेटा इसको लिखेंगे कि प्रॉपर एनवायरमेंट नहीं देगा, आ, मतलब एक तरीके से एक फर्टाइल जो आपका यूट्रस का एक होता है ना थिकनिंग प्रॉपर बनती है तभी जाके बेटा होगा। तो मान लो अगर फर्टिलाइजेशन हो गई और बेटा ओरल पिल उसके बाद ली गई है तो वो उसको एक एनवायरनमेंट नहीं देगी, उसको प्रॉपर नहीं होने देगी कि हो जाएँगी बेटा चीजें खराब और हो जाएगी प्रेगनेंसी स्टॉप। और अगर बेटा पहले ली गई है कि अवॉइड कर रहे हैं ड्यूरिंग टाइम पे तो इसका लेवल बढ़ा रहेगा ताकि बेटा ओव्यूलेशन ही नहीं हो। तो ये अल्टीमेटली क्या लिखेंगे, ओव्यूलेशन को अवॉइड करती है, ओव्यूलेशन को बेटा अवॉइड करती है, नहीं होने देती। तो बेटा यहाँ पे एग्जाम्पल ऑफ सहेली से रिलेटेड पूछा है, तो it is very important to, uh, mention Saheli is a non steroid pill. First pill बेटा नॉन स्टेरॉइडल है, तो यहाँ पे इसका लिखेंगे ये वर्ड, तो तुमको लिखना है ओव्यूलेशन को हेल्प, प्रोजेस्ट्रॉन, ईस्ट्रोजन और बेटा ये नॉन स्टेरॉइड और काम करती है कैसे। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा पूछा है karyotype of a child show trisomy. बेटा ट्राइजोमी अगर दिखा रहा है और किसमें, ट्वेंटी फर्स्ट क्रोमोसोम में। ट्राइजोमी का मतलब है बेटा अगर ह्यूमन में 46 क्रोमोसोम होते हैं तो एक क्रोमोसोम एक्स्ट्रा यानी कि प्लस वन क्रोमोसोम 47 हो गए। बेटा किसमें हो रहा है, 21 क्रोमोसोम में हो रहा है। तो मान लो 21 क्रोमोसोम तुम्हारा ए ए है तो बेटा ये ए ए ए हो जाएगा, ठीक है, एक एक्स्ट्रा कॉपी आ जाएगी। अब ए ए ए क्यों लिखा है, बिकॉज ये एक्स और वाई और एक्स एक्स क्रोमोसोम थोड़ी है, ट्वेंटी सेकेंड थोड़ी है। तो आइडेंटिफाई द डिसऑर्डर, बेटा ये डाउन सिंड्रोम होता है, दिस इज डाउन सिंड्रोम। उसके बाद बेटा यहाँ पे लिखा है सिम्टम्स क्या होते हैं, तो लिख देंगे, ये आपको पता है। तो आपको यहाँ पे सिम्टम्स लिखना है, यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है आइडेंटिफाइंग सिम्टम्स, तो कम से कम थ्री सिम्टम्स बेटा लिख के आएँगे, दो नंबर का तुम्हारा क्वेश्चन है, ठीक है, ठीक है बेटा। अ, तो सिम्टम्स क्या लिखने वाले हैं कि इसका ब्रॉड पाम होता है, डिस्टिंक्ट लाइंस होती हैं, अ, हेड बेटा राउंड हो जाता है, अ, और, अ, मेंटली रिटार्ड हो जाते हैं, तो इस तरीके से लिखेंगे। नेक्स्ट बेटा explain the four advantages of mycorrhizal association. तो माइकोराइजा बेटा हमने क्या पढ़ा था, मान लो ये पेड़ है, तो बेटा पेड़ की जड़ें भी होंगी। अब ये डीप डीप पहुँच रही हैं दूर दूर तक। तो बेटा इन जड़ों में, पेड़ों की जगहों में यहाँ पे इनके पास फंगस रहते हैं, इनके साथ फंगस रहते हैं। तो बेटा फंगस को तो इनसे खाना मिल रहा होता है और ये जो प्लांट्स हैं ये उनके लिए एब्जॉर्प्शन कर रहे होते हैं, क्योंकि फंगस के बाद माइसीलियम हाई, हाइफे होता है तो वो इंक्रीज कर देता है surface area for maximum absorption. तो बेटा माइक्रो और माइकोराइजल किस किस तरीके से हेल्प होता है, ये एब्जॉर्ब करता है phosphorus from the soil, plant को दे देता है। बेटा ये प्रोवाइड करता है resistance to the root borne pathogens. ये पॉइंट्स हैं बेटा, मार्किंग स्कीम आपको दे रखी है, you can write any three points, any three points. Enhance the tolerance, tolerance बेटा सैलिनिटी और ड्रॉट, यानी कि सूखा हो गया बहुत ज्यादा, सलाइन कंडीशंस है बेटा, साथ ही इंड्यूस करता है overall increase in plant growth. Obviously बेटा हर चीज टाइम से मिलेगी, पानी मिल रहा है इसको, उसके पानी के साथ साथ सारे न्यूट्रिएंट्स और मिनरल्स आते हैं, तो बेटा डेफिनेटली इसको अच्छी ग्रोथ मिलेगी। Next question, Explain the method to increase the competency of bacterial cell to membrane take up the recombinant DNA. बेटा अभी हमने बायोटेक किया नहीं है, but let me tell you होता क्या है, हमने रिकॉम्बिनेंट डीएनए को बना लिया। अब अगर मेरे को कोई बैक्टीरियल डीएनए चाहिए, उसके अंदर मेरे को इकोलाई के अंदर वो डीएनए डालना है आरडीएनए, तो मैं कैसे उसके अंदर डालूँगी, क्या कॉम्पिटेंसी, क्या मेथड करूँगी। तो बेटा रिकॉम्बिनेंट डीएनए हमको कैसे लिखना है, some terms are very important. बेटा सेल को, बैक्टीरियल सेल को ट्रीट किया जाता है डाइवेलेंट कटायन के साथ, दिस इज इंपॉर्टेंट। उसके बाद बेटा इसको इंक्यूबेट किया जाता है, ठंडे गरम ठंडे गरम में करते हैं बेटा, ताकि इसकी चीजें वीक और अंदर वो इनकॉर्पोरेट हो जाते हैं। तो देखो क्या करेंगे, पहले आइस में इंक्यूबेट किया, उसके बाद बेटा इसको हीट दे दिया 42 डिग्री सेल्सियस का, अच्छी खासी हीट प्रोवाइड कर दी, उसके बाद बेटा फिर से इसको आइस दे दी। तो इस तरीके से वो फिर डीएनए को एब्जॉर्ब कर लेता है, पिक कर लेता है। नेक्स्ट बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे बायोरिएक्टर का क्वेश्चन आता है। ये तो नया क्वेश्चन है, इतना नहीं आता, बट बेटा बायोरिएक्टर का क्वेश्चन बहुत ज्यादा आता है। इसका डायग्राम इंपॉर्टेंट है, इसके बेटा टाइप्स इंपॉर्टेंट है, तो अच्छे से लिखेंगे। How are large volume culture maintain, तो बेटा बायो रिएक्टर, इसमें तो कुछ डिस्कस करने वाली बात नहीं, it is a direct question. ये वेसल्स होते हैं बेटा, you need to write a nice definition जिसमें रॉ मटेरियल्स बायोलॉजिकली कन्वर्ट होते हैं बेटा स्पेसिफिक स्पेसिफिक प्रोडक्ट्स में, सच एज मेरे को अगर एंजाइम, अ, कुछ भी बनाना है, तो बेटा किसको यूज कर रही हूं मैं? माइक्रोब्स को, प्लांट्स को, एनिमल्स को, किसी ह्यूमन सेल्स को बेटा यूज कर रहे हैं। वो क्या प्रोवाइड करते हैं, क्यों मैं इस तरीके से लेती हूँ, ये मुझको यहाँ पे लिखना है ताकि मुझको ऑप्टिमम बेस्ट सूटेबल कंडीशन मिल जाए। तो बेटा मेरे को चाहिए, चाहे मैं उसमें सारे न्यूट्रिएंट्स की ऐड की बात कर दूं, चाहे मैं उसके टेम्परेचर की बात कर दूं, चाहे मैं किसी चीज की बात कर दूं। तो प्लीज बेटा इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे, take a screenshot of this. चलो जल्दी जल्दी ना स्क्रीनशॉट लेके रख लो। क्या करना है तुमको, बोर्ड्स की तैयारी कैसे करनी है, इनका स्क्रीनशॉट ले लो और इस वीडियो को अपने पास सेव कर लो, ताकि जब तुम्हारी सारी तैयारी हो जाए इस वीडियो को फिर से देख लेंगे और बेटा ये पढ़ लेंगे। चलो next, the role of enzymes in the extraction of DNA. तो बेटा डीएनए को जब एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं राइजोपस, अब कैसे करेंगे, तो यहाँ पे तुमको ये ध्यान देना है कि बेटा पहले मेंशन करोगे राइजोपस इज अ फंजाई। अब क्योंकि मुझको एक्सट्रैक्ट करना है डीएनए, तो मेरे को बाकी चीजों को बेटा खत्म करना होगा, तो फंजाई की सेल वॉल को तोड़ना होगा। तो बेटा जो कि चिटिन की बनी होती है, तो इसको कौन तोड़ेगा, चिटिनेज तोड़ेगा, या फिर आप लोग इसको काइटिन भी बोलते हो, काइटिनेज तोड़ेगा। उसके अलावा क्या क्या होता है इसके अंदर, प्रोटीन्स होते हैं बेटा, तो उसके लिए प्रोटीएज होगा। अब डीएनए चाहिए तो डीएनए नहीं, न्यूक्लियर, न्यूक्लिक एसिड सारे नहीं खत्म करने। हाँ अगर आरएनए होगा तो आरएनए या फिर राइबो न्यूक्लिएज, राइबो न्यूक्लिएज, ठीक है बेटा। चलो नेक्स्ट, हाँ रोल पूछा है तो ये जरूर लिखेंगे कि ये क्या कर रहे हैं, ये बेटा डाइजेस्ट करेंगे अपनी अपनी चीजों को। नेक्स्ट बेटा, how, what are sticky ends, state the significance of recombination DNA. तो बेटा जब हम आगे डीएनए टेक्नोलॉजी में पढ़ेंगे, स्टिकी एंड बेसिकली क्या होता है, जब हम एक डीएनए स्ट्रैंड को कट करना होता है और कट करने वाले एंजाइम होते हैं रिस्ट्रिक्शन एंजाइम। अगर मैं किसी रिस्ट्रिक्शन एंजाइम के द्वारा बेटा कट कर रही हूं और उसको किससे कट करूंगी, एंडोन्यूक्लियस, जो अंदर से काटेगा बेटा। तो मैं एक पैलियोन्ड्रोम साइट ढूंढती हूं। पैलियोन्ड्रोम साइट क्या होती है बेटा, जैसे ए टी जी सी है, लेट्स सपोज अगर ये होगा तो बेटा जो इसका उल्टा स्ट्रैंड भी होगा, जो इसका उल्टा पढ़ेंगे तब भी वही आएगा। जैसे कि सी यहाँ पे लिखा है जी ए ए टी, यही लिख देती हूँ, जी ए ए टी टी सी। अगर बेटा इसको देख, यहाँ पे इसका कॉम्प्लीमेंट्री ये होगा, तो अगर आप इसको देखोगे तो ये इसी का बेटा उल्टा है, तो इसको बोलते हैं पैलियोन्ड्रोम सीक्वेंस, ठीक है। तो डीएनए क्या करता है, सॉरी ये एंडोन्यूक्लियस क्या करता है, what you have to mention कि ये एक पैलियोन्ड्रोम साइट को सिलेक्ट करता है।
उसके बाद बेटा ये सेंटर से अवे जाता है, थोड़ा सा अवे फ्रॉम सेंटर कट करता है। और बेटा कैसे कट करेगा, उसी साइड पे, सेम साइड पे कट होगा। यानी अगर यहाँ जी से काटा है तो बेटा यहाँ पे भी जी से काटेगा, जिसकी वजह से अब यहाँ पे देख रहे हो तो बेटा यहाँ पे एक सिंगल स्ट्रैंड बचा, यहाँ पे एक सिंगल स्ट्रैंड बचा। अब ये बेताब हो रहे हैं कि मैं किसके साथ जुड़ जाऊं, तो बेटा इनको स्टिकी एंड्स बोलते हैं, जो इजीली कॉम्प्लीमेंट हो जाएंगे किसी के संग भी। तो अगर मेरे को कोई दूसरा डीएनए, अभी देखो ये दूसरा डीएनए, ये दूसरा डीएनए, तो बेटा ये स्टिकी एंड मेरे को यहाँ पे इसके पास है, एक इसके पास है, तो ये इतनी जल्दी इसके संग हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनाएगा कि पूछो मत। ठीक है, चलो नेक्स्ट बेटा, explain how ex situ conservation techniques. Questions from ecology comes a lot, बारह तेरह नंबर की इकोलॉजी आती है अच्छी खासी। एंड इकोलॉजी का बेस्ट पार्ट क्या है पता है? Five marks question, one mark question, two mark question, three mark question. धीरे धीरे जैसे जैसे आगे बढ़ते रहेंगे हर वो फाइव मार्क्स वाले क्वेश्चंस क्या करेंगे, थ्री मार्क्स के क्वेश्चन पॉसिबल करेंगे, सब करेंगे बेटा, बोर्ड्स आन दो, सब करेंगे। तो यहाँ पे पूछा है एक्स सी टू कंजर्वेशन में बेटा अगर हमको प्रिजर्व करना है, एक्स सी टू ऐसी कंजर्वेशन होती है जब हम नेचुरल हैबिटेट से बाहर जाते हैं। तो जब बेटा मेरे को प्लांट की स्पीशीज और एनिमल की स्पीशी को कंजर्व करना है तो कैसे करूंगी? एक्स सी टू, जैसे बेटा जू हो गया, जैसे, अ, अ, पॉलन बैंक्स हो गए, जैसे डीएनए बैंक्स हो गए, तो बेटा ये होते हैं। तो लेट्स सपोज अगर मेरे को प्लांट्स, एनिमल प्लांट्स को कंज्यूम करना है तो बेटा मैं पॉलन को स्टोर कर सकती हूँ, क्रायो प्रिजर्वेशन कर सकती हूँ, या बेटा एक्सप्लांट्स होते हैं ना माइक्रो प्रोपोगेशन के लिए, माइक्रो प्रोपोगेशन के लिए एक्सप्लांट्स बेटा इनको स्टोर कर सकती हूँ अच्छे खासे टेम्परेचर में, माइनस वन नाइनटी डिग्री सेल्सियस क्रायो प्रिजर्वेशन। एनिमल्स को कैसे भरेंगे बेटा? एनिमल्स को तो गैमीट्स के थ्रू कर सकते हैं, गैमीट स्टोर कर लेंगे। ठीक है, प्रिजर्व करना है थ्रेटेंड स्पीशीज को बेटा जू में रख लेंगे, लेकिन, लेकिन जू नहीं लिखेंगे यहाँ पे बेटा, ये एडवांस्ड पूछा है, एडवांस्ड पूछा है तो ये ही लिखेंगे, ये ही लिखेंगे। अगला question, define the interfering interference competition, explain with the help of an example. बेटा इंटरफेरेंस का मतलब ये होता है कि लेट्स सपोज एक जंगल है और यहाँ पे ए टाइप के लोग रह, ए टाइप के एनिमल रहते हैं और बी टाइप के एनिमल रहते हैं। अगर दोनों सेम खाना खाते हैं, मतलब मान लो अगर बेटा मैं दोनों को सेम ही चीज दूं, या ऐसे देखो, एक सुनो ध्यान से सुनो, अगर मैं ए को कुछ चीजें प्रोवाइड कर रही हूँ, ए को सेम सोर्स और फूड प्रोवाइड कर रही हूँ, और अगर बेटा यहाँ पे कोई दूसरी चीज आती है तो ये बेटा कॉम्पीट करेगी, ये इंटरफेयर करेगी उसके फूड रिसोर्स के लिए, उसकी हैबिटेट के लिए, तो बेटा कंपटीशन हो जाता है और क्या हो जाता है, कोएग्जिस्ट नहीं कर पाते। अब यहाँ पे पूछा है बेटा गिव वन एग्जाम्पल जो सपोर्ट करता है, तो एग्जाम्पल यहाँ पे दो लेके आई हूँ बेटा। एक हो गया आपका एबिंगडन टॉर्टॉइज, ये एक्सटेंट हो गया था जैसे ही बेटा गोट्स इंट्रोड्यूस हो गए थे आइलैंड में। कितनी देखो कितनी अजीब सी बात है, एक आइलैंड में उनको भी वही खाना था, उनको भी वही रहना था बेटा, सब कुछ करना था, लेकिन जैसे ही गोट्स है, अभी गोट को इनको खा थोड़ी रही थी, गोट्स इनको नहीं खा रही थी, बट गोट्स उन्हीं चीजों को खा रही थी जिनको ये टॉर्टॉइज खाएँगे, तो बेटा जिसकी वजह से वो खत्म हो गए। एक और एग्जाम्पल अगर ये भी लिख सकते हो बेटा, बार्नेकल, लार्ज बार्नेकल जो सुपीरियर बार्नेकल है बेटा, जब वो ज्यादा होती है छोटे वालों को कुछ मिलता ही नहीं है और वो खत्म हो जाती है। नेक्स्ट देखेंगे बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था, the tropical region. Now this question has come up a lot of times, चाहे एमसीक्यू की बात कर लो, वन मार्क बेटा तुम्हारे एमसीक्यू आए थे लास्ट ईयर, या बेटा वन मार्क्स के क्वेश्चंस की बात कर लो, पहले आते थे वन मार्क्स क्वेश्चन, या बेटा तुम टू मार्क्स की बात कर लो, ऐसे क्वेश्चन एनवायरमेंट से रीजनिंग वाले क्वेश्चन जरूर आते हैं। ये क्वेश्चन भी बहुत बार आया है। ट्रॉपिकल रीजन्स बेटा ज्यादा बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी दिखाता है, ऐसा क्यों? रीजन इसका बेटा ये होता है, इसको अच्छे से लिखेंगे, तीन पॉइंट्स में यहाँ पे लिखेंगे। पहला, ज्यादा बायोडाइवर्सिटी दिखाने का मतलब बेटा स्पेसिएशन, इन इन टर्म्स को लिखेंगे जो, जो मैं बोल रही हूँ, स्पेसिएशन। और बेटा स्पेसिएशन वहाँ पे होगी, ऐसी जगह होगी जो बेटा relatively best temperatures, best condition provide कर रहा है, जो बेटा जल्दी जल्दी बदलती नहीं है, ताकि उसको एवोल्यूशन करने का टाइम मिले। तो देखो unlike temperate zone, temperate zone में बेटा बहुत सारे चेंजेस आते हैं, tropical latitude have remained relatively undisturbed, जिसकी वजह से बेटा मिलियंस ऑफ ईयर्स अगर तक इतना चेंज नहीं आया, जिससे उसके पास अच्छा खासा टाइम है अपने आप को चेंज करने का, इवोल्यूशन को लाने का। नेक्स्ट, ट्रॉपिकल एनवायरनमेंट में बेटा लेस सीजनल्स होते हैं, एनवायरनमेंट इतना ज्यादा चेंज नहीं होता, तो कांस्टेंट एनवायरनमेंट बेटा फेवर करता है। उसके बाद ज्यादा सोलर एनर्जी, ज्यादा सोलर एनर्जी का मतलब बचपन में आ जाओ, ज्यादा प्रोड्यूसर्स, ज्यादा प्रोड्यूसर्स के मतलब ज्यादा एनर्जी, प्रोड्यूसर तो हर्बीवोर्स के पास ज्यादा एनर्जी, आगे और आगे और आगे ज्यादा एनर्जी, तो ज्यादा सोलर एनर्जी का आने का मतलब है ज्यादा एनर्जी, और अच्छी एनर्जी, अच्छा फूड, अच्छा काम, ज्यादा स्पीशी वेरिएशन। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा सी सेक्शन में आ गए हैं। A fully developed fetus initiates in delivery from the mother's womb. बेटा फुली फीटस जो डेवलप हो गया है वो मदर्स वूम से कैसे इनिशिएट करता है डिवीजन, यहाँ पे जस्टिफाई करने को पूछ रहा है। तो बेटा आपको पता है जैसे ही ये फुली डेवलप होता है तो ये भी सिग्नल देता है, साथ ही बेटा मदर का प्लासेंटा सिग्नल देती है। मदर का बेटा जो प्लासेंटा होता है वो सिग्नल देता है। होता क्या है बेटा, इसमें कॉन्ट्रैक्शन होने लगती है। आपके पिट्यूटरी ग्लैंड, मदर के पिट्यूटरी ग्लैंड में से बेटा ऑक्सीटोसिन रिलीज होने लगता है। ऑक्सीटोसिन रिलीज करने का मतलब बेटा ये कॉन्ट्रैक्शन करता है यूट्रस में, तो ये सारी चीजें लिखना जरूरी है कि ये भी करता है, प्लासेंटा कॉन्ट्रैक्शन करता है, पिट्यूटरी से बेटा ऑक्सीटोसिन आता है, ये कॉन्ट्रैक्शन करता है यूट्रस में, मसल्स को बेटा कॉन्ट्रैक्शन प्रोवाइड करता है, कॉन्ट्रैक्शन की वजह से और ऑक्सीटोसिन रिलीज होता है और और कॉन्ट्रैक्शन होता है। तो इस तरीके से लिखेंगे और एक टर्म भी लिखेंगे बेटा, फीटल इजेक्शन रिफ्लेक्स। तो ये अच्छे से आपको ये सारे टर्म्स अपने आंसर में होने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, What do you find, how do you find out a genotype of pea plant with violet flower? Explain with the help of a cross. बेटा यहाँ पे पूछा है अगर मेरे को वायलेट फ्लावर का जीनोटाइप पता करना है, वायलेट फ्लावर बेटा डोमिनेंट होता है और डोमिनेंट कैसे होगा बेटा, ये भी वायलेट होगा और कैपिटल डब्ल्यू कैपिटल डब्ल्यू भी वायलेट होगा, लेकिन मेरे को पता करना है कि दोनों में से कौन सा है। तो सबसे पहली लाइन ही बेटा ये लिखेंगे कि ये टेस्ट क्रॉस से होगा। तो टेस्ट क्रॉस की डेफिनेशन लिखेंगे कि बेटा कैसे पता लगाएँगे, इन दोनों को होमोजाइगस रेसेसिव यानी बेटा small W small W white से ब्रीड कराएँगे। तो आपको पता है अगर सारे आते हैं तो क्या कंडीशन होगी, 50-50% आते हैं तो कंडीशन क्या होगी बेटा, उसके हिसाब से फिर पुनेट स्क्वायर बनाना है, क्रॉस बनाना जरूरी, फिर जाके आपको नंबर मिलेंगे। ठीक है, आगे नेक्स्ट बेटा, define flocs and state the importance of biological treatment. याद करो बेटा तुमको मैंने जैसे जिस दिन ये चैप्टर स्टार्ट कराया था, हालाँकि इसके दो ही लेक्चर हुए हैं, जिस दिन बेटा मैंने ये स्टार्ट कराया था तो मैं वहीं पे लिख दिया था, उस पर क्वेश्चन आता है and this question is important. Sewage treatment पे बेटा बहुत क्वेश्चन आता है, बायोगैस पे बहुत ट्रीटमेंट क्वेश्चन, बहुत क्वेश्चन आते हैं। तो फ्लॉक क्या होते हैं, तो बेटा इस तरीके से अच्छे से लिखेंगे। अगर यहाँ पे तीन नंबर का क्वेश्चन है तो you have to write three points बेटा। फ्लॉक आर नथिंग बट एक सेमी डिकेड, बेटा उसमें ऑर्गेनिक मैटर है जो कि पूरी तरह से डिकेड नहीं हुआ है, साथ साथ उसके अंदर डिकम्पोजर्स भी रहते हैं, लेकिन बेटा सराउंडेड रहता है स्लाइम से। ये सारी चीजें लिखना जरूरी है। और ये बेटा सेपरेट करते हैं किसको, ऑर्गेनिक मैटर को फ्रॉम द वेस्ट वाटर। बेटा ये सेकेंडरी टैंक्स में सेटल हो जाते हैं डाउन, टेक पार्ट करते हैं फॉर्मेशन। बेटा क्वेश्चन भी आता है, स्लज के डिफरेंस में भी क्वेश्चन आता है बेटा, that is also important question. They can be use as inoculum. Inoculum क्या होता है, जिस चीज को इंट्रोड्यूस करते हैं, कहीं डालते हैं आगे जाके प्रोसेस के लिए। Biological treatment of waste water, ठीक है। तो बेटा ये तीनों पॉइंट्स का स्क्रीनशॉट ले लो, इसको अच्छे से अच्छे से बेटा लिखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, A farmer noticed nematode infection in tobacco plants. RNAi का बेटा क्वेश्चन आ गया, आरएनएआई, आरएनए इंटरफेरेंस का क्वेश्चन आ गया। जल्दी से इस स्क्रीन का स्क्रीनशॉट ले लो ताकि बेटा तुम्हारे पे अच्छे से पॉइंट आ जाए। ले लिया? सुनो बेटा, एक नीमोटोड हो, नीमाटोड होता है तुम्हारा, यहाँ पे नीमाटोड का नाम नहीं दिया, बट बेटा आपको उसका नाम लिखना है। दिस इज मेलोइडोगाइन इनकॉग्निटा, एक राउंड वर्म है पागल सा। क्या करता है देखो जरा, टोबैको प्लांट्स की रूट में, तो बेटा लिखना है ये चीज, रूट को इन्फेक्ट करके उसमें क-, करता है बेटा, जिसकी वजह से उसको सॉइल से ना ही वाटर ठीक से मिलता है, ना ही बेटा मिनरल्स ठीक से मिलते हैं। अब जब उसको कुछ भी ठीक से नहीं मिल रहा तो बेटा उसकी यील्ड कम हो जाती है। तो ये तो बहुत ज्यादा नहीं लिखना क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पे दे रखा है क्वेश्चन में। तो इसको स्ट्रैटेजी ठीक कैसे करते हैं, तो यहाँ पे बेटा आरएनए इंटरफेरेंस करते हैं। बेसिकली क्या होता है, ये जो आपका नीमोटोड है, जब बेटा ये इसको इन्फेक्ट कर रहा है तो ये कुछ ऐसा अपनी बॉडी में से डाल रहा है जो उसकी बॉडी में बन रहा है और फिर प्रॉब्लम हो रही है। बट अगर मैं अल्टीमेटली इसने कुछ इंफॉर्मेशन डाली in the form of mRNA, अगर मैं उस एमआरएनए जो प्रोटीन्स बनाएगा तो उस एमआरएनए वो ही गंदे प्रोटीन्स बना रहा है, अगर मैं उस एमआरएनए के संग छेड़खानी कर दूं तो वो, वो प्रोटीन नहीं बनाएगा, तो मैं उसको साइलेंस कर देती हूं एमआरएनए को। बेटा ये हम पढ़ेंगे बायोटेक में, अभी आपको बस लिखना है कि क्या-क्या पॉइंट्स आएंगे। तो यहाँ पे साइलेंसिंग वर्ड वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है बेटा। कैसे करते हैं, एमआरएनए को साइलेंस कर देते हैं एक complementary RNA, complementary double strand RNA को बेटा करते हैं ताकि इसकी ट्रांसलेशन नहीं हो पाए, और जब ट्रांसलेशन नहीं होगी तो बेटा वो प्रोटीन्स नहीं बनेंगे जो प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं। देन आपको ट्रांसपोजॉन्स लिखना बेटा इंपॉर्टेंट है कि ये जो डबल स्ट्रैंडेड आरएनए है ये आते कहां से हैं। It could be from virus, it could be from pathogen, any pathogen, it could be from a transposons. ये बेटा कैरियर मोबाइल जेनेटिक एलिमेंट्स होते हैं, ठीक है। तो ये लिखेंगे एग्रोबैक्टीरियम वैक्सीन वेक्टर्स हो गए बेटा, ठीक है। ऑल राइट, नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, the graph given below, this question comes up a lot of time बेटा। इकोलॉजी में से स्पीशी एरिया कर्व, एक वो पॉपुलेशन वाला तुम्हारा जिसमें नटालिटी मोर्टेलिटी पिछले साल भी आया बेटा, वो पॉपुलेशन वाला जो ब्लॉक डायग्राम है, बेटा ये इनके ये जो डायग्राम्स हैं, जो, अ, लॉजिस्टिक और एक्सपोनेंशियल कर्व बेटा वो सब है, प्लीज इनको अच्छे से रट लो, समझ लो, लिख लो। इनमें से कुछ भी आ सकता है, कुछ भी आ सकता है बेटा, आएगा जरूर कुछ ना कुछ। सुनो यहाँ पे भी क्वेश्चन पूछा है, it is a 3 marks question, जहां पे एल पूछा है, एम पूछा है। बेटा ये हम आगे भी पढ़ेंगे तो आपको अच्छे से मेंशन करना होगा। बेटा एल जो होते देख रहे हो चेंज कर रहा है बेटा, these are known as conformers. कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अपनी बॉडी में कांस्टेंट स्टेबिलिटी नहीं रख पाते, स्टेबिलिटी तो बेटा वो चेंज करते रहते हैं। वो लेट्स सपोज अगर मैं एक्टोथर्मिक ऑर्गेनिजम्स की बात करूं तो इनकी बॉडी में कोई ऐसी हीट नहीं हो रही बेटा जिसको वो यूज कर लेंगे, तो ये बाहर की हीट को यूज करते हैं। तो बेटा यहाँ पे वेयर एज एम पूछा है, एम रेगुलेटर है बेटा, ये खुद रेगुलेट करते हैं टेम्परेचर। जैसे मैमल्स हम अपनी बॉडी में जो बेटा हीट रिलीज हो रही है उसको यूज करके अपने आप को वार्म रखते हैं, तो हम एंडोथर्मिक होते हैं बेटा। देन क्वेश्चन में पूछा है एन अगर होगा, एन पूछते नहीं है बेटा, but this is partially regulator. Then question में दो कंडीशन दे रखी है बेटा, अगर हम समर में बहुत ज्यादा स्वेट कर रहे हैं तो हम क्या कर रहे हैं, तो बेटा हम अपने टेम्परेचर को मेंटेन कर रहे हैं, और ये कौन करते हैं, regulator, that is M. Sometime desert, बेटा डेजर्ट ये बास्क सन में जाके बैठ जाती है, गर्मी उनको गर्मी लग रही, उनको ठंड लग रही है, बहुत ज्यादा दिमाग खराब हो रहा है, चलो थोड़ी हाँ, धूप सेक के आते हैं, तो ऐसे अपनी बॉडी को वार्म करते हैं बेटा, कन्फॉर्मर्स। ठीक है, next question, these are very important questions, अलग अलग आते हैं, एक साथ तो ऐसे रेयरली आते हैं, बट इनमें से एक आधा क्वेश्चन 100% आता है बेटा एक बार। तो यहाँ पे पूछा है पहला, very small animals are rarely found in polar regions. क्यों? क्योंकि बेटा जो बहुत स्मॉल एनिमल्स होते हैं उनका जो सरफेस एरिया होता है with respect to their volume बेटा वो ज्यादा होता है, जिसकी वजह से उनकी बॉडी में हीट लॉस ज्यादा होता है, और बेचारे छोटे से भी हैं तो इतनी हीट बना नहीं पाते बेटा, जिसकी वजह से पोलर रीजन्स में बहुत ठंड लगेगी तो नहीं रहते। नेक्स्ट क्वेश्चन, मैं तो ये चीज आपको लिखना जरूरी है। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, mammals from the colder climate generally have shorter ears and limbs. तो प्लीज ये लिख लेंगे यहाँ पे इसका नाम बेटा, this is the Allen's rule, again heat loss. तो यहाँ पे भी दो चीज मेंशन करने की जरूरत है। <coughs> एक मिनट बेटा, <coughs> ध्यान से।
ठीक है, चलो तो बेटा यहाँ पे ये एलेन्स रूल लिखना जरूरी है और हीट लॉस होता है इनमें से, तो इनके पास छोटे-छोटे ईयर्स होते हैं। देन नेक्स्ट क्वेश्चन तो बहुत सिंपल है कि नौसी और फटीग क्यों जाता है ऊपर। तो बेटा यहाँ पे ये चीज लिखना जरूरी है कि जैसे जैसे हम हायर एल्टीट्यूड्स में जाते हैं बेटा वहां पे एयर का प्रेशर कम हो जाता है, तो ऑक्सीजन से इजीली हीमोग्लोबिन बाइंड नहीं कर पाता और हमारी बॉडी को ऑक्सीजन अवेलेबिलिटी नहीं हो पाती, जिसकी वजह से बेटा नोजिया फीलिंग आती है। बट द मोमेंट हम और आगे जाते रहेंगे gradually we will feel normal, हम ठीक हो जाते हैं। Now section D is a 5 marks question और बेटा यहाँ पे तुमको एक क्वेश्चन ये दे रखा है और इसमें चॉइसेस भी आती हैं बेटा। चलो तो एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन बेटा तुम्हें कर्व दे रखा है, बहुत इंपॉर्टेंट है यार मेंस्ट्रुअल साइकिल, मतलब हद इंपॉर्टेंट है। इस चैप्टर में से अगर कुछ सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है ना, that is menstrual cycle, very important. Obviously male and female sex organs are important. Then, uh, spermatogenesis, oogenesis का difference is important. Nurse cell, Sertoli cell, uh, और ये लेडिग सेल्स का difference important. And menstrual cycle very important. 5 marks में इतने साल ये क्वेश्चन आया है ना कि देख के तुम सोचोगे कि ये तो मैं पढ़ के ही जाऊंगा। तो बेटा एक ग्राफ तुमको यहाँ पे दिया है, एक्स और वाई को हमें बताना है। तो देखो जरा यहाँ पे फर्स्ट डे है और बेटा ये इस डे पे आ रहा है। 14 डे पे एलएच तुम्हारा मैक्सिमम होता है, लेकिन ये एलएच नहीं, क्योंकि शुरू से ही बेटा बढ़ा हुआ आ रहा है। स्टार्टिंग में तुम्हारा एलएच बढ़ा तो नहीं होता, एलएच बाद में बढ़ता है जब बेटा एफएसएच बढ़ता है, फॉलिकल स्टिमुलेट होते हैं, फॉलिकल स्टिमुलेट होने की वजह से उसमें से ईस्ट्रोजन निकलता है, ईस्ट्रोजन बेटा एलएच को लाता है। तो यहाँ पे ये जो शुरू से इंक्रीज हो गया है तो बेटा that is the oestrogen, oestrogen increase है। और बेटा ये क्या कर रहा होता है, ये इस टाइम पे यूटेरस की फैलोपियन लाइन की थिकनिंग को बनाने लगता है, उसके सेल को प्रोलिफरेट करने लगता है। नेक्स्ट बेटा वाई कौन सा होगा, तो वाई देख रहे हो बिल्कुल खत्म है और आगे बाद में ही जाके बढ़ा है। तो बेटा ये तो सिर्फ और सिर्फ प्रोजेस्टेरोन हार्मोन है, क्योंकि ये तभी बढ़ता है, ये निकलता ही बेटा कॉर्पस ल्यूटियम। तो यहाँ पे जब ओव्यूलेशन होगी उसके बाद ही बेटा बढ़ता है, क्योंकि खाली ग्राफियन फॉलिकल जिसको कॉर्पस ल्यूटियम बोलते हैं बेटा वहां से आया और ये अब पूरा मेंटेन करेगा। इस पूरे रीजन में बेटा डेवलपमेंट हो रही है कि किसकी, आपके यूटरस की लाइनिंग थिक हो रही है। बट द मोमेंट बेटा आपकी यहाँ पे फर्टिलाइजेशन नहीं हुई, ये फिर से ड्रॉप हो जाती है। अब क्वेश्चन देखेंगे, कोरिलेट करना है 16 टू 15 डेज में, 6 टू 15, यहां से यहां तक। तो बेटा यहां से यहां तक यही हुआ जो मैंने बोला, ईस्ट्रोजन बढ़ा हुआ है और थिक कर रहा है। 16 टू 25, यहां से यहां तक बेटा वही जो मैंने बोला, प्रोजेस्टेरोन थिकनिंग कर रहा है। 26 टू 28, ऑब्वियसली जो मैंने बोला ड्रॉप हो गया, उसके बाद चीजें नहीं हो रही हैं। चलो ये क्वेश्चन बेटा आता है, कभी-कभी डायग्राम बनाने को आता है प्लासेंटा को, और आपको बड़ा अच्छा क्वेश्चन यहाँ पे दे रखा है, आपको आइडेंटिफाई करने को दे दिया। तो देखते हैं, तो बेटा ये वाले जो तुमको रीजन्स दिख रहे हैं ये क्या कनेक्ट है, ये प्लासेंटा ही तो है, दिस इज प्लासेंटा बेटा, और ये है आपका फीटस, और बेटा ये कनेक्टेड है इससे, तो बी हो जाएगा अम्बिलिकल कॉर्ड। उसके बाद ये फीटस है बेटा, और फीटस का आस पास का फ्लूइड है बेटा एमनियोटिक फ्लूइड। तो क्वेश्चन पूछा था in above name the part A B C D जो एक्ट करता है as a temporary endocrine gland. Yes बेटा, प्लासेंटा एक टेम्परेरी एंडोक्राइन ग्लैंड की तरह एक्ट करता है, जो बेटा रिलीज करता है हार्मोन जैसे progesterone, oestrogen, HPL, HCG hormones को रिलीज करता है। नेक्स्ट बेटा, why it is known as a functional junction? Functional junction क्यों देता है? क्योंकि ये न्यूट्रिएंट्स का, अब यहाँ पे देखो आप लिख दोगे न्यूट्रिएंट्स आ रहे हैं बेटा, ऑक्सीजन आ रहा है, फूड आ रहा है, वाटर आ रही है, चीजें आ रही है बेटा फीटस के पास, बट क्या नहीं छोड़ना है कि एक्सक्रीटरी वेस्ट भी बेटा जा रहा है। मदर से एक्सक्रीटरी, ओ सॉरी बेटा फीटस से एक्सक्रीटरी वेस्ट भी इसी के थ्रू जा रहा है। Next role of B umbilical cord बेटा इसको कनेक्ट करता है और इसी के थ्रू ट्रांसपोर्टेशन हो रही है। उसके बाद, अ, ये how it is misused, amniotic fluid का पूछा है बेटा। एमनियोटिक फ्लूइड क्या होता है, इसको लेकर के एमनियोटिक फ्लूइड को, क्योंकि इसमें बेबी के सेल्स होंगे तो उससे हम टेस्ट कर सकते हैं बेटा, उसके टेस्ट को एमनियोसेंटेसिस बोलते हैं, तो ये लिखना जरूरी है। उसके बाद बेटा लिख रहे हैं, ये लिखना जरूरी है कि उसमें फीटल के सेल्स होते हैं बेटा, इससे क्रोमोसोमल एबनॉर्मिटी, एबनॉर्मेलिटी पता ही लगाई जा सकती है, बट इसका मिसयूज करते हैं क्योंकि बेटा इससे सेक्स पता लगाया जा रहा था। Next question, evaluate the DNA and RNA as a genetic material. तो ये चीज तो बेटा बड़ी इंपॉर्टेंट है। इस चैप्टर में से क्वेश्चन या तो तुम्हारा आता है सीधा सीधा ट्रांसक्रिप्शन बता दो डिफरेंस, ट्रांसलेशन ट्रांसक्रिप्शन का डिफरेंस, वॉटसन एंड क्रिक का model, Hershey's and Chase experiment, Meselson's and Chase experiment, transforming principle, इस चैप्टर में से डायरेक्ट डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं। तो write the flow charts and write beautifully. Flow chart बनाएँगे, डायग्राम बनाएँगे और पॉइंट्स में लिखेंगे, बस इतना करना है और कुछ नहीं करना। डीएनए और आरएनए में बेटा बोला है कि जस्टिफाई करो कि कौन सा ज्यादा प्रेफर होगा, तो बहुत अच्छे से तुमको मार्किंग स्क्रीन में ये आंसर दे रखा है। प्लीज बेटा इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे।
प्लीज स्क्रीनशॉट ले लो। चलो आ जाऊं स्क्रीन पे नाउ बेटा। तो आपको पता है जेनेटिक मटेरियल ऐसा होना चाहिए, तो पहले यहाँ पे पॉइंट्स लिखे हैं कि कैसा होना चाहिए। तो बेटा वो रेप्लिकेशन करवाना चाहिए, तो ऑब्वियसली जो डीएनए होता है ये होता है कॉम्प्लीमेंट्री होते हैं बेटा, ये कैसी प्रॉपर्टी दिखाता है, these are able to replicate. Then protein इसीलिए नहीं था क्योंकि that can not be replicate. उसके बाद बेटा ये स्टेबल होना चाहिए। अगर मैं स्टेबिलिटी के बेस में देखूं तो आरएनए के पास ओएच होता है बेटा, वो स्टेबल नहीं होता। यूरासिल होता है ओएच एंड यूरासिल की वजह से ये रिएक्टिव हो जाता है। देन बेटा उसके बाद स्लो चेंजेस के लिए ये हमेशा वेलकम होना चाहिए, म्यूटेशन के लिए वेलकम होना चाहिए। It should be express itself, Mendelian character की तरह बेटा एक्सप्रेस होना चाहिए। और अबव डिस्कशन इंडिकेट करता है कि आरएनए और डीएनए दोनों ही जेनेटिक मटेरियल हैं, बट ज्यादा बेटा ideal RNA is the first genetic material and DNA is an ideal genetic material. All right, इसका पहला क्वेश्चन बेटा क्या था, डीएनए रेप्लिकेशन का मैकेनिज्म बता दो। तो इसका एग्जांपल बहुत अच्छे से ये पॉइंट लिखेंगे बेटा। इसको आप कैसे लिखोगे, एक रेप्लिकेशन फोर्क बना दोगे और पॉइंट्स में लिखना है और साथ साथ जो जो चीजें यूज हो रही हैं उसका फंक्शन भी लिखते रहेंगे। तो पूरा लिखेंगे किस तरीके से बेटा, जरा क्या क्या मिस नहीं करना, आपको बताना होगा बेटा किसको टेम्पलेट लेंगे, कौन सी डायरेक्शन में होगा, तो आपको डायरेक्शन लिखनी होगी। तो उसके हिसाब से आपको पता है बेटा फाइव प्राइम से स्टार्ट होता है, तो हमारा लीडिंग स्ट्रैंड फाइव प्राइम वाला होता है बेटा, टेम्पलेट इसको बोलते हैं, और क्योंकि ये कॉन्टिन्यूसली होता है तो उसको लीडिंग बोलते हैं। दिस लाइन इज इंपॉर्टेंट। दूसरा वाला बेटा फाइव प्राइम टू थ्री प्राइम होगा, लेकिन वो थ्री प्राइम है तो वो उधर से स्टार्ट तो नहीं होगा, तो वो ऑपोजिट डायरेक्शन से स्टार्ट होता है। और बेटा ये टुकड़ों में होता है और जो बनते हैं उसको ओकाजाकी बोलते हैं। ये वर्ड आपकी एनसीईआरटी में नहीं दे रखा, बट बेटा आपको मेंशन करना है। बनाता कौन है, आरएनए पॉलीमरेज। कौन सा RNA polymerase three, this is important बेटा। इसको जब खुल जाता है, हेलिकेज खोलता है, इसको रेप्लिकेशन फोर्क बोलते हैं। उसके बाद बेटा और क्या क्या इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, सिंग, आ, हाँ हेलिकेज बेटा, ताकि ये जुड़े नहीं, इस तरीके से इसको बुलेट में लगा देते हैं, single stranded binding protein. RNA primers are important बेटा, जिसके बेसिस पे ये आगे आगे जाके जुड़ता है। लैगिंग स्ट्रैंड को कंटिन्यूस डिसकंटिन्यूस स्ट्रैंड क्यों बोलते हैं ये। लास्ट में बेटा लाइगेज के बारे में लिखना है कि ये सबको जोड़ देता है, तो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि आप अच्छे से इसको मेंशन करें। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, एंड द लास्ट क्वेश्चन यहाँ पे तुम्हारा को दे रखा है डिजीज। देखो बेटा, एक बोला है कि पे, पेशेंट ने एबिलिटी लूज कर दी Lose the property of contact inhibition. और बेटा आपको पता है contact inhibition property normal cells की होती है, कैंसर सेल्स की नहीं। तो उसने लूज कर दी तो बेटा ये कैंसर सेल है। एक्सप्लेन करो एनी थ्री मेथड जो बेटा इसको डिटेक्ट करेगी एंड टेक प्लस। तो डिटेक्ट करने वाली चीजें लिखनी है, तो बेटा कौन सी हो गई आपकी कैंसर हो गई डिजीज। कॉजेस कैसे हो गए बेटा, म्यूटेशन की वजह से होती है। यहाँ पे कैसे लिखेंगे अगर क्वेश्चन में पूछता है तो बेटा प्रोटो ऑन्कोजीन के बारे में, प्रोटो ऑन्कोजीन का टर्म आना चाहिए। उसके बाद ये कैसे ऑन्कोजीन बनते हैं, इनमें म्यूटेशन होती है, कैसे होंगी बेटा, exposure to x-ray, gamma rays, UV rays, chemicals जैसे टोबैको, अदर कार्सिनोजेंस, बायोलॉजिकल जैसे बेटा कुछ वायरल ऑन्कोजीन, ये हो गया। तो ये लाइन भी लिखेंगे जो यहाँ नहीं लिखी। उसके बाद बेटा इसकी डिटेक्शन कैसे करेंगे, तो इसको तरीका है, एक तो बायोप्सी कर देंगे और हिस्टोपैथोलॉजिकल सेल्स ले लेंगे, उसको स्टडी करेंगे कि कितना ज्यादा ग्रोथ तो नहीं कर रही बेटा। उसके बाद रेडियोग्राफी से चेक करेंगे, रेज यूज करेंगे जैसे X rays, CT scan, computer tomography, MRI, and please do not forget to write the full form. इतना स्मार्ट नहीं बनना कि बेटा एमआरआई और सीटी स्कैन लिख के आ गए हैं, नो प्लीज वहां पे इनके फुल फॉर्म भी लिखने हैं। उसके बाद बेटा क्वेश्चन में इसका ट्रीटमेंट भी आ सकता है तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। देन इसको टेक्निक्स मॉलिक्यूलर Biology से बेटा यूज कर सकते हैं, हमारी बॉडी में कोई एंटीबॉडीज बन रहे हैं उससे पता लगा सकते हैं। So this is how you have to see the question. All right, so with this बेटा हमने सारे के सारे बोर्ड्स के क्वेश्चन डिस्कस कर लिए। आई होप बेटा सबको समझ आए हैं। ऐसे ही पढ़ते रहेंगे, तैयारी करेंगे, बढ़िया नंबर लेके आएंगे। जितने बच्चों के बोर्ड में नंबर अच्छे आएंगे सबके आएंगे, सबके आएंगे, ठीक है। बट बेटा साथ साथ मेरे साथ साथ तैयारी करेंगे एंड मुझे बताते रहेंगे जहाँ पे आपको दिक्कत आ रही है, ठीक है। सो आज के लिए बेटा इतना ही, मिलते हैं कल। सो बाय बाय।